चैगनेश, चैगनेश, चैगनेश देवा, तेरी माता पार्वती, पिता महादेवा हे सिद्धी विनायक, मेरे कथे जैसे बेटे को ज़रा बुध्धी दे, थाके वो कुछ काम धाम करे अरे बुढ़ाओ, काम धाम करने के मुझे क्या ज़रूरत है, हैं? अपनी तीजोरी में जितना माल है, वो तेरे जाने के वाद सर मेरा आई तो है तेरा नहीं, इस प्रकाश की मेहनत के पैसे है सब जानते हैं, कि ग्राकों को यहां तक खीच के लाने के लिए उस बिजाने को कितर पपड़ बेलने पड़ते है कट पुदली की तरह घंटो नाचना पड़ता है, वो देख, तो अभी तरह घर नहीं गया इतनी जल्दी का बबजी, अभी तो ग्राकों को आने का समय शुरू हुआ है अरे घर पॉचनों में तुझी देर हो गया तो तेरा खरास समय शुरू हो जाएगा आप मेरी फिकर मत किजे बबजी तेरी फिकर नहीं, मैं अपनी फिकर कर रहा हूँ तुझी जानता है, जो भीली तेरे घर में चमकती है, वो मेरे घर में आकर टूटती है कर जा, कर जा कहां गई होगी? डाडी, डाडी अरे, पिंकी बेटे, तु यहां क्या कर रही है? मम्मी मुझे बन करके बाहर चली गई है कहा? पता नहीं डाडी, मुझे बड़ी जोर की भूख लगी है क्या कर लो? दर्वा कई तोड़ देता हूं ओ प्रकास भाई, प्रकास भाई आप चाहे हैं तो मेरा अखा मकान तोड़ दालो लेकिन यह दर्वाजे को कुछ मत करो, पता है क्यूं? क्यूंकि यह दर्वाजा मेरे स्वर्गवासी दादा जी की निशानी है जो उन्होंने काचमंडू में बनवाया था और मेरे माता पीता साधी करके इसी दर्वाजे से अंदर गय से और इसी दर्वाजे से उनकी अर्थी भी बाहर निकली थी और एक दिन खुदा ने चाहा, तो मेरी अर्थी भी भाहर थी मैं यह पूछ रहा हूं कि रूपा का है मेरी बीवि ओ, आपकी बाइडी रूपा भेर, एक मिनिट, हाँ देखो, घर नंबर तीन की श्रीमती जोती देवी देखने गई है, जोती बने जवारा घर नंबर साथ की श्रीमती सांती देवी देखने गई है, क्रांती विद्धिया देवी, देखने गई है, अनपड, याने यह महले की सारी बाइडी लोग भार गई है, और मर्द लोग खाली घर में है, मैं यह पूछ रहा हूँ कि रूपा का है, रूपा में, हाँ वो देखने का है पत्ती परमेश्वर, कौन से थेटर में, लिबर्टी में, व क्या हुआ है मेरा पती, क्या बात आए में क्यों पर शाय कर रहे आप, आपकी चार-पांच बीविया है क्या, अबे ओ, जबान सभाल के, चार-पांच होगी तेरी, इनकी तो बस मैं हूँ, ऐसा कौन से पार टूट पड़ा के सुंगते सुंगते तुम यहां तक चले आए, फूल सी मासुम बच्ची को ताले में बंद करके, तुम यहां चली आए, तड़क पे थोड़ी छोड़ा आई थी, है तो घर में, ताले लगा दिया तो क्या, कम से कम चावी तो पड़ो से क्या छोड़ा थी, यह लो चावी, मैने जब पिच्छा चलो करो, अरे, बड़ी ब अरे, शरम हो, खसम का नाम सुना नहीं कि कोले मैटका भी चली आई, यह तो सोचा होता कि तुम्हारा नहीं पराया पती है, चलो सब, पता नहीं क्या समझता है अपने आपको, लाज साब कहीं का, औरों के गज़ुरे पती भी, अपनी बीवी को गुमाने फिराने सिनिमा द अपनी बीवी को घर की नौकरानी से जादा कुछ नहीं समझता, खुद तो अपनी बीवी को, सिनिमा तक नहीं दिखाता, फिर सिनिमा हौल में इतनी बड़ी स्लाइट लगाने की क्या जरूरत थी, उसे देखकर चवणनी छाप लोगों ने सीटिया मार मार कर चिलाना शु किसी को कोशने का फायदा, खुसूर तो मेरे नसीब का है, जो मेरे बाप ने मुझे ऐसे अनपर्गवार के पल्लू बान कर मेरा जीवन नर्ग बना दिया, इसने तुम्हे को आरी अच्छी थी, घर वाले चिलाती जा रही है, घर वाला कुछ बोलता है, अभी तो सिनिमा श मासा देखने खड़े होगा इदर, अरे शरम वरम आती है कि नहीं, तुम लोग को जाओ, अपना काम करो जाओ, अरे इस परकास सेट को तो देखो, बाहर तो बढ़ा तीस मारखा बना फिरता है, इसका जबढ़ा तोड़ उसका मुझ पोड़, अब घर में क्यो चुब मुरक, चाय तो पानी होती है, यने लिकविद, सॉलीड होती तो तेरे दात नहीं तूट जाते है, आज इसका जनम दिन है, तो फिर मैं तू इसे चादा दे रहा है, आपके इसी लाग प्याद में इस कलमुही को सर पे जादा रखा है, आपने मेरी बात मानी होती तो, अरे कुमारी में डूब की मारो, तो कन्या साक्षा चंडी पैदा हो गई, मैंने हमेशा तेरा कहना माना और थल्भ होगा, और तू ने सिर्फ एक बाए मेरी बात मानी, और नतीज़ा क्या हुआ, इस लक्षमी की बदौलत, ये महल है, ये करुबार है, तेरा राजपाट है, ते पहुंच गया, और अच्छा किया, हाँ, और फिल्म रूपा के रूपा के नाम के स्लाइड लगवा दी, स्लाइड, चुप, सारे शेहर में उसने उसका नाम बदनाम कर दिया, बदनाम, अरे आओ, तकाश, आओ, बेटा, पाई लगवा, जीते रो, बेटे, जीते रो, आज जो तीकर जनम दिन है, मैंने सोचा, अरे हाँ, उसी के बारे में तो मैं और तुम्हारी सासू जी बहस कर रहे थे, मैंने कहा जनम दिन की दावत घर में ही होनी चाहिए, और ये कह रही ही होटेल सी रॉक में होनी चाहिए, पापजी, वो बिट्टू नहीं दिखाई दे रह बिट्टू, ओ, तुम्हारा लादला भांजा, मैंने उसे समझा बुजा कर होस्टल में भेज़ दिया है, इस घर के आबो हवा में रहने से वो बिलकुल बरबाद हो जाएगा, ठीक है नहीं मैंने, जाना, अपनी बहन से मिल लो, जी बबबजी, क्यों जी, यहां के आबो ह वाह, है बहुत अची जोट जोटी जोटी हाँ भेया देखो मैं तुम्हारे लिए क्या लाया हूँ क्या लाया हूँ अरे देखो तो सही यह क्या आज के दिन तुम्हारी आँखो में आसू बता, किस ने रुलाया तुझे मैं उसका जिन अराब कर तुझा भेया तुम जानते हो भेया इस घर में तुम्हारी जरा से भी उंची आवाज का क्या अंजाम हो सकता है अगर तुम अपनी बेहन को खुश देखना चाहते हो भेया तो भावी को खुश रखो भेया भले ही उसके लिए तुम्हें अपनी खुशियों का गला क्यों ना कोड़ना पड़े भाईया मैं बताने सकती कि आज मैं कितनी खुश हूँ जिस जगह मैंने अपनी करियर शुरू की थी आज उसी जगह मैं एक अफसर के हैसियत से आई हूँ लेकिन आज मैं आपको यकीन दिलाना चाहती हूँ कि मेरा और आपका रिष्टा एक अफसर और मातहत का नहीं बलकि प्यार भरा साथियों का रिष्टा होगा गुल्शन का है अंदाज बया और हम तो जो भी करते हैं सरा हट के करते हैं हम गुल्शन हैं जिसमें सेकड़ों रंग बिरंगे फूलों की महफिल सजी है वहीं से निकला हुआ ये फूल आपकी नजरा है हाँ एक इलतजा है प्यार से दिया हुआ ये फूल आपकी जुल्फों में जगे पाए और आपकी खुबसूरती को चार चान लगाते हाँ ये चला गो गो ये तो बहुत ही हटके है लेकिन गुल्शन से हटके कहा जाएगी नजाने किस दाकन की नजर लगी इतने दिनों से एक किरायदार नहीं आया कहीं ऐसा तो नहीं कि गवर्मेंट ने लोगों को मफत में मकान देना शुरू कर दिया हो अरे नहीं नहीं अरे लेकिन कोई तो होगा नसीब का मारा जिसको इस दाया भाई पे दाया आएगी कहां है गरीबों का दाता अरे मुन्नी हम भी शंकर दयाल शर्मा मलल भी है उपर बोड देखो मकान तो क्या महल मिल जाएगा मालूम है चलती गारी के सामने आना कानूनन जुर्म है मालूम है लेकिन आपकी तारी था खाहां हमें नहीं जानते नहीं तो हम कानपूर में पैदा हुए नागपूर में बड़े हुए, बनारस में पड़े लिखे और भटिंडा में वकालर शुरू की मवकिलों को चूना लगाने के लिए हम पूना में बस गए जहां हमने फुटबॉल की विकट कीपिंग के बहुत सारे इनाम जीते कबंडी खेलने के लिए नासिग गए और गिलिद्णा खेलने के लिए भुसावल और शिकार हमने जबलपूर में शुरू किया, जानते हो आज तक हमने आच शेर मारे लेकिन आज हम नौवा शेर नहीं मारेंगे, नौवा लोमड़ा मारेंगे बंडूक का नाम मत लो, आपको मेरा जीव लेने का है न, तो मुझे गाली से मारके उड़ा डालो, लेकिन बंडूक से न, बंडूक से मेरे को बहुत दर लगता है, कातिलों का, कातिल तो तुम जानते हो कि किसी की जान लेना कानूनन जुर्म है, और उस जुर्म के लिए उकसाना जुर्म का भी बाप है, उन भी जड़ा बंडूक अरे ये क्या करें आप देखें बेन, मैंने कोई जुर्म नहीं किया है, ये तो इधर बोर्ड लगा था न, तो मैं पढ़के इधर, मैं जाता हूँ मेरा क्या जे जे अरे तुम जानते हो कि हमें मकान की तलाश है, और तुम्हारे पास मकान है फिर भी हमें नहीं दिखाते, ये भी कानूनन जुर्म है भाई यह जुन तुमें कभी नहीं करूँगा भाई, आप चलो तो मेरे साथ में इतना मस्त मकान आपको दिखाता हूँ कि आपकी तबीयत खुश हो जावे, मेरे घर के सामने, आओ आओ बेंट, ये बाज़ो, आपको आख़ा घर दिखाता है, देखो, कितना सुख है, कितना सांती ह उस तरफ से सूरज आता है और इस तरफ से हवा आता है, और इस घर में न मच्छर, न मक्खी, और न कौकरोज, और इस घर में रहने का फाइदा भी बहुते हो, पैसे कभी बहुत बच्चत होता है, पता है क्यूं, क्यूंकि इदर टीवी का जरूरत नहीं, वीडियो का जर अकल क्यों नहीं? अकल दिखाई पड़ती है क्या? चली आई पूछने, भाग यहां से! कटी! आपने यह भैस कैसे बनाई? अकल से बेटे तो फिर अकल ही बड़ी हुई ना? बिल्कुछ सही कहा बेटे आपने पर मम्मी तो कहती है भैस बड़ी होती है वैसे तो अकल बड़ी होती है जो भैस को चराती है लेकिन इस घर में भैस अकल को चराती है जैसे तेरी मा मुझे चराती है भिकार है जानते ने इस तरह दूसरों के घरों में जांकना कानूनन जुर्म है अरे तो बारी बंग कर लेने का, very simple मुझे तो यह घर बहुत अच्छा लगा है very good बेन जाओ अंदर देखो दया भाई वो है वो क्या बोतल अरे जितनी चाहो मिलेगी चिक्कार मिलेगी येलो लेकिन भाई एक बात है इसमें से दो नौटा घमेरा भी है जरूर मिलेगी लेकिन एडवांस में से काट लूगा क्योंकि मुफ्त में पीना कानूनन जुर्म है दया भाई ओश-ओश-वीश ओ तारी आतो मारोबन बाप निकड़ो हाँ क्या तुम अपने आपको माधूरी दिख्षित समझती हो अहाँ ओके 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 वहीं खड़ी रहना माधूरी की तरह एक दो तिन कर्च्वी यहां मत चली आना अब आ गई हो तो श्री दिवी की तरह मत करना बस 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 देखो जी ना मैं माधूरी हो ना श्री दिवी मैं तो तुम्हारी रूपा हूँ हाँ बड़ी परिशांती लगाता काटी ही जा रहा है क्या कीड़ा कहाँ यहाँ आँ निकालो अरे निकालता हूँ मगर यह मत समझना के फिल्मी हिरों की तरह मैं उससे भी आगे बढ़ जाओंगा अरे निकाल रहा हूँ निकाल रहा हूँ मैं जानती हूँ पती के कहा कुछ गुदाने से क्या होता है यह क्या हो रहा है यह क्या हो रहा है कमबस तुमने मुझ सेखा हाँ हाँ कमबस कमबस यह जैड़ि-डैड़ी मम्मी ने आपको कमबस कहा आपका नाम कमबस है क्या हां वेटा आपकी मम्मी ने मेरे दो नाम रखने है दिन में कंबस दाथ कूपिया चलो ठीट, आप चलगर खेलो नमस्ते आउन्टी अल्ये अजर्ये आप कून है मैं ना आपकी बराबर वाले मकार में रहती हूँ अच्छा अगर आप कहें तो मैं आपके कुछ मदद कर सकती हूँ अच्छा, तो आप हमारी मदद करने आई हैं, दादी अमा आओ, बैठो अले, कितनी पाली-पाली गुलिया है का नाम है आपका? मेरे ना दो नाम है तैरी कहते है पिंकी और मम्मी कहते है शार्दा क्या? आपका नाम शार्दा है? मेरा नाम भी शार्दा है लाँ मिला हाथ लेकिन शार्दा तो बहुत अच्छा नाम है फिर तुमारे डैरी तुम्हे इस नाम से क्यो नहीं पकारते? मैं अपने डैडी से पुछ के बताऊंगी, कि वो मुझे न, मुझे मेरा नाम लेकर क्यों नहीं पुकारते हैं अच्छा अच्छा अँटी, अब मैं चलू फिर आओगी न हाँ मम्मी, मुझे छोटा सा डाउट है डाउट? क्या सा डाउट? तुम मुझे शार्दा कहके पुकारती हो, और डैडी मुझे पिंकी कहके पुकारते है, ऐसा क्यों मम्मी? इसलिए के तेरे डैडी की और मेरी पसंद में पूरा पच्छिम का फर्क है क्यों फर्क है? अरे, वो तो मेरी फूर्टी तक्दीर थी, जो मुझे यहां तक खीच लाए, परना मैं तो महलों में राज करती राज यह तक्दीर क्या चीज होती है, मम्मी? वो चीज जो सारी दुनिया को उंग्रियों पर नचाती है वैसे एक कमबक बाप लोग भी कम नहीं होते, जहां चीज जहां, वहां बेटी को ढखिल देते हैं लेकिन तू अपने बाप की बातों में ना आना अपनी पसंद के लड़के का हाथ पकड़कर शादी करके चैन से रहना अगर वो तुससे शादी ना करे तो चक्क मार देना, क्यों? अरे, कहा गए? तैड़ी अरे, पिंकी बिटे, तुम तो मम्मी की पास सो रही थी न? नहीं, मैं मम्मी के पास नहीं सोंगी क्यों? मम्मी मेरी बात का जवाब तो देती नहीं है, चाने क्या-क्या बोलती है अरे, मगर तुमने पूछा क्या था? मैंने पूछा, मेरा नाम शादा है और डैड़ी मुझे पिंकी के क्यों पुकारते बोलो न, आप मुझे शादा के क्यों नहीं पुकारते बोलो ना रेड़ी मैडम आपका नाम? शायदा, कब तक मिल जाएगी मुझे एड्रेस? यह कोई दो महीने में क्या? ना बबा ना, जैसे भी हो मुझे तो एड्रेस एक हफते में चाहिए, हाँ सोरी मैडम, आप इस शहर में नहीं लगती हैं तभी शायद आपको नहीं मालूम इस दुकान के सिलेवे कपड़े पहनने के लिए शोकीन लोग महीनों ही नहीं सालों तक इंतजार कर लेते हैं, सालों तक होगा, लेकिन मैं उन लोगों में से नहीं हूँ लाए मेरे कपड़े वापस क्या हूँ शार्दा, कितने दिन में सीने को कह रहा हैं दो महीने में वाट नहीं से लाने आप उनको तुमसे कपड़े कमान गर्स, लेट्ट गो मैडम, प्लीज गी मी अचांस मैं आपके कपड़े से दूँगा प्लीज मैडम अरे तुम, चीज क्या है वाट वाट उस कबार खाने को तुम दुखान कहता है मैं सॉरी मैडम आपके लिए वो कुछ भी होगी लेकिन मेरे लिए वो दुखान है मेरा मंदिर है मंदिर? मुझे तो पुराने कपड़े और पुरानी मशीन की बूँ यहां तक आ रही है वाट वाट इड्रेस? किदर में से लाया? स्टाइलो में? लंडन टेलर्स में? लाइट अब बॉम्बी में? लाइट अब बॉम्बी में? लाइट में? लाइट में? लाइट में? लाइट में? लाइट में? आप सब तो पड़ी लिखी है जानती होंगी कि पुरानी कलम से भी नई और खुबसरोशारी लिखी जा सकती है लाइट में? मिस्टर प्रकाश तो रहनी रहनी? रहनी क्या मतलब? मतलब यह कि एक मिलेट प्रकाश यह प्रकाश वाइट जब गत्रनों से इनने यह कमाल कर बिखाया है तो नई कपड़ों के जादी क्या दमाल करेंगे? देखे लिए किराय के लिए चक्कर लगाते लगाते मेरे चांगे तोट गई पैसा नहीं है पैसा नहीं है अरे चोटू, यह सारा सामान बरतन समेच ले किराया वसूल हो जाएगा मालिक, मैं आपके आगे हाथ चोड़ते हूँ दया करो, ऐसा मत करो मालिक क्या, तुम्हारे ऊपर दया करूँ क्या मैं पागल हूँ किराय के लिए पैसे नहीं और टेक्सी में गूमता है अरे, यह क्या हो गया बिता यह चूट कैसे लगी भया कुछ नहीं देखी सिर जी, बहुत जल मैं आपका किराय चुका दूँगा अरे जा जा, नंगा क्या नहाएगा और क्या निचोड़ेगा इस मुसीबत की गड़ी में आपने अपने च्छत का साया हमारे साथ बांटना चाहा यह आपका बड़कपन है एहसान है लेकिन किसी का एहसान भी तब ही लेना चाहिए जब उसे उतारने की खुद में ताकत हो और मेरे जैसा इंसान जो अपनी मशीन की टूटी हुई सुई बदलने के बारे में दस बार सोचता हो भला किसी का एहसान कैसे उतारेगा खास दोर से इस हाल में जब उन बदमाशों ने मेरी मशीन तोड़कर मेरे जीने का आखरी साहरा भी छिन लिया मशीन तूट गही तो क्या हुआ दिल नहीं तूटना चाहिए आत्मा विश्वास नेक होना चाहिए जब तक किसी के पास ये दौलत है उसके लिए कोई भी चीज ना मुंकिन नहीं कि जढ़ने कि अ अबहाँ 수र दूटना प्राप्स कि अ अबहाँ टूटना कि आत्माशन गीन तूटना यह क्या है भईया यह अंग्रेजी में इंविटेशन कार्ड और हिंदी में निमंतरन पत्र शिरिमान शंकर तयाल M.A.L.L.B. विटेशन कार्ड तो उसका नाम यहां भर दे तो बनाउंस लेटर में वरना वरना बिन दुले की शादी में आया हुए तमाम मेहमानों में से किसी एक को चुन कर तेरा दूला बना दूगा नमस्ते अरे नमस्ते आये न हलो जब दो लोग आपस में पहली बार मिलते हैं तो इनका इंट्रोडक्शन ना कराना कानूनन जुर्म है यह मेरे शंकर भया हैं आयम प्रकाश प्रकाश अच्छा तो आप वही प्रकाश हैं जिनकी तारीफों के पुले चिठियों में बांती रहती हैं बढ़ा नाम सुना है आपका सुना है कि देखते हैं आप खाक पती से लाख पती हो गए यह सब इनकी मदद और प्रेरणा से हुआ है आपकी मदद और प्रेरणा से हुआ है आच्छा आच्छा शादी बादी हो गई क्या जी घर में जवान बहन के होते हुए हैं मैं अपनी शादी के बारे में कैसे सोच सकता हूँ अरे महार डाला अरे महार डाला वो, डिजाइन्स के बार में डिस्क्रस करना था मैं आप स्केच्चिस ही कर रही थी, कल तक तयार हो जाएंगे, आप लेजाएगा उन्या जी, मैं चलता हूँ अब, चाय पीजेगा? जी नहीं, फिर कभी, ओके बाइ भाई, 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 हाई, भाई भाई, भाई भाई वहाँ, भगल में लडगा, शैर में धिंडो रहा सुशी लडगा है, ऐसे सुपातर के रहते किसी दूसरे को खोजना कानौन अंजर्म है मुश्कुराने की जरूरत नहीं है मुन्नी और जो मैं कहा रहा हूँ उस पर गौर कर जटपट कार पर दूलहे का नाम लिख दे मैं शादी की तैयारियां करता हूँ मेरी प्यारी बहनिया बनेगी बहनिया आपने मुझे बुलाया मैं सोच रही हूँ अपना ट्रांसफर कर वा लो कहाँ कहीं भी लेकिन लेकिन क्यों आप तो जानते मेरी भाईया पुना में रहते हैं और पुना यहां से बहुत नजदिक है जब जी चाहे चले आते हैं और बस एक ही रट लगाया रहते हैं, शादी कर लो, शादी कर लो अब आपी बताएए ना, दुल्हे कहीं रास्ते में तो पड़े नहीं मिल जाते, कि मैं फौरण हा के दू शंकर भाया का सोचना गलत नहीं है, शादी तो आपको करे लेने चाहिए, अच्छे लड़कों के भला आपके लिए क्या कमी हो सकती है हाँ, लेकिन अच्छे लड़के भी तो यही सोचते होंगे न, कि उन्हें अच्छी लड़किया मिले, मुझ में ऐसे खुबियां कहां, जो किसी का मन जीत सके क्या कहती हैं आप, वो तो कोई खुश नसीब ही होगा, जिसे आप जिसी पत्नी नसीब होई आप भी एकदम खजुर पर चड़ा देते हैं, लेकिन मेरे साथ एक प्राब्लम और भी है Basically, I'm a carrier conscious person, मान लीजे मेरी शादी हो गई और मेरा transfer हो गया तो फिर या तो मुझे घर और पती छोड़ना पड़ेगा, या फिर अपना carrier ये भी तो हो सकता है कि आपका पती आपकी खातिर सब कुछ छोड़कर आपके साथ चल पड़े मान लीजे ऐसा कोई हो भी तो जरूई नहीं कि वो मुझे अच्छा लगे, मुझे पसंदा है अच्छा आप ही बताईए, जैसा मैं चाहती हूँ, वैसा जीवन साथी मुझे मिलेगा मुझे पूरा विश्वास है, जैसा आप चाहती है, वैसा जीवन साथी आपको एक दिन जरूर मिलेगा जैसा आप चाहती है, वैसा जीवन साथी आपको एक दिन जरूर मिलेगा जापको एक जापको एक जरूर मिलेगा आपका खत्सर आंखों पर आप तो जानते हैं कि मैं आपकी इतनी इज़त करता हूं कि आपका नाम लेकर भी पुकार नहीं सकता आप तो मेरे लिए देवी हैं देवी को मंदिर में बिठा कर पुजा तो कहीं जा सकती है तेकिन उसे घर की शोबा नहीं बना जा सकता डेडी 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 आपने बताया नहीं आप मुझे मेरा नाम लेकर क्यों नहीं पुकारते क्या आप अपनी टीचर को नाम लेकर पुकारती हैं? जी, टीचर को कोई नाम लेकर पुकारता है? बिल्कुल ठीक बेटे, जिनके हम इज़त करते हैं, पुजा करते हैं, उनका नाम लेकर उनका अपमान नहीं किया जाता साप, अभी कितनी देर और लगेगी? अरे भाई अभी टोकन दिया है कैश का मामला है टाइम तो लगेगा चलो चलो सबर करो सबर करो दिमाग मत खाओ साब आपको मैडम ने बुला है अबे देखता नहीं मैं बिजी हूँ साब अबे जा के कह दे उससे मैं काम कर रहा हूँ मैडम ने बोला आज से आपको कोई काम नहीं क्या काम नहीं है उसके बाप का राज है क्या तुम्हारी उस मैडम की बच्ची को आई हुए जुमा जुमा आट दिन हुए नहीं अलगी हम पे रोब जाबाने उसको मालूम नहीं है मेरा नाम गुल्शन है मिस्टर गुल्शन मिस्टर गुल्शन अगर आपको कुछ पूछना है तो मुझसे पूछिए शिकायत तो तुम्हारी मैंने काफी सुनी थी यही कि तुम 420 हो, जालसाज हो, काम चौर हो लेकिन आज मैंने अपनी आँखों से देख पिलिया कि तुम छोटी छोटी कामों के लिए अपने कस्टमर्स को कितना करती हो और वो भी अपनी आयाशी की खातर इस तरह आप सबके सामने मेरी बेज़ती करने का आपको कोई हग नहीं है मेरा क्या हक है यह मैं अच्छी तरह से जानती हूँ और उसी हक से मैं तुम्हें तुम्हारे काम से अभी इसी वक्त डिस्मिस करती हूँ वा जी वा बहुत अच्छे तुमने कहदियार गुल्शन डिस्मिस हो गया और वो भी वगार किसी नोटिस के नोटिस के कोई ज़ूरत नहीं यह रहे तुम्हारे immediate relieving orders यह हुई ना बात जरा हटके मुझे बचालो नहीं तो वो मुझे माट डालेगा मुझे बचालो अरे भगवान मैं तो कंडाल गया और रोजोज के जगड़े से सूराज बाद में निकलता है पहले किट-किट शुरू हो जाता है ओव भया बस करिये कंगी जो पता करो मामना क्या है तुमने भरे बजार में एक बैचारी अरत को मारा तुम आदमी हो या जानवर क्या लगता है यह तुमारा मेरा घरवाला अपनी बीवी को बेरहमी से मारना क्या अची बात है उसी की आबरे उतारना जो तुम्हार ले क्या क्या नहीं करती है तुम्हार ले खाना पकाती है तुम्हार ले बच्चे पैदा करती है उनकी देखभाल करती है आखर इस बेचारी से ऐसा क्या हो गया जो तुम उसको पीटे जा रहे थे और इस तरह पीटे जाना कानून है तुम्हारे कानून की ऐसी तैसी, पहले उस सामने के घरवाली औरत से तो पूछो आरे ओ, पहले ये बता तू, मुझे औरत कहने की तेरी हिम्मत कैसे हुई मैं लेडी हूँ, लेडी, आएंदा तूने मुझे कभी औरत कहा, तो मैं तेरी बती से निकाल का हाटे लिपे रख दूँगी, बेशन कहीं का किसे मज़े से कहता है, सामने वाली औरत से पूछो, अरे साले, मैं क्या तेरी नौकर हूँ, जो तो ऐसे बोलता है, चोरी और स्थीना जोरी एक तो तेरी औरत मेरे सुंदर पची में डोरे गाले और मैं चुप रहा चाओ अरे भाई, ये कहा का इंसाफ है, हाँ ये लोग क्या बोलेगे, ये तो मुस्त जलते हैं, लगता है आप लोग यहां नए आए हैं, कब से कम आप तो नियाए की बात कीचे आपको नियाए मिलेगा, एक तो बिना नोटीस दिये इनको यहां बुला लेना, और उपर से इनको औरत कहना, ये कहा का इंसाफ है भया, आप ही बताईए मामला क्या है, देखो, सारी दुनिया को इस आउरत ने, सारे चार रुपए किलो के भाव में बैगन बेचे, मुझे भी इसी भाव में बैगन तोल रही थी, अचानक अंदर से मेरे पती बाहर आए, उन्हें देखते ही, इसकी बांचे खिल गई, और ये चुडेल बोली, हरे साफ, ये आपका घर है, फिर तो मैं बैगन में आठाने कम कर दूँगी, तुम ही बताओ, कोई यूही पैसे घटा देता है, अगर मैंने इस भाजी वाले को बता दिया, कि इसकी बीविया और मेरे पती का चक्कर है, तो मैंने क्या कोई जुर्म कर ये जुर्म नहीं है, लेकिन अपने पती का भाव आठाना लगाना ये कानून जुर्म है, उतारीनी, इसका मतलब है, बात में कुछ दम है, क्यूंकि साड़े चार रुपया किलो का जो रिंगना है, उसमें इसने आठाना कम क्यू किया है, पूछो, पूछो, इसी से पूछ इसी गाड़ी में सामने वाले साब ने भगवान बन के मेरी मदद की, इसी वास्ते ये सब में, तमाम बयानों से थावित होता है, कि जो असली मुझरिम है, वो खुद को कमरे में बंद के बैठा है, और ये कानूनन जुर्म है, अरे ओ प्रकास भाई, ओ भाई साब, जरा ब ऑज साब इसमा उंडरो ने साब 30 मुझर साब लोगए, बीज बर Sóका साब company, उनकान प्रफ़ा वे में फिक वाई साबु़ पुद से जिए, खिक कान आची प्राव घब जेघता है, कि बंगद की हाई थाउ उन्हें है, हो तो अस्ता है, वे खुद में साब C state, वे । जए नमस्ते माजी, अरे आपने मुझे पचाना नहीं, मैं शार्दा हूँ, और ये पिंकी है, आपकी पोती, हाँ, तुम शार्दा हूँ, मैं यहां वाजु में रहती हूँ, आप चलीना, आए, बहन भाई का प्यार तो तुमने खुद अपने आखों से देखा है, प्रकाश ने ह हमेशा यही चाहा, कि उसकी बहन खोश रहे, लेकिन हमारे लसीप में कुछ और ही लिखा था, एक दिन पता चला, कि चोती माँ बनने वाली है, काँ है वो, काँ है वो, काँ है, दीपक, जब हार कॉलिनी में रहता है, बाग का नाम, मनुहर लाल वर्मॉ, मैंने इसे बात कर ली है, ये शादी के लिए तयार है, लेकिन एक शर्थ पर, आपको साथ फेरों की कीमत चुकानी होगी, क्या कह रही हूँ? तुम चुप रहो जी, हाँ, हाँ, तो पहला फेरा मेरे लिए ग्यारासो साडियां जरी की, दूसरा फेरा तब होगा, जब मेरे आठैको फेरा, हाँ, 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 इसके लिए एर कंडिशन कार, छटा फेरा, तुमारा कारोबार हमारा हो, और साथवा फेरा, वु माय बताता हूँ, तुम्हीं मेरे बैन से शादी करनी होगी, तुम चुप रहो बुढ़ा हो, माय जो कह रहा हूँ, सोच समझ के कह अरे तेरी बुद्धी खास चरने गई है क्या जब ये अपना सब कुछ हमें दे ही रहा है तो मेरी बेटी इस कांगले की घर में जाके सुखे शंग बजाएगी तुम फिकर क्यों करती हो मा जब सारे खारवार का मालिक मैं बन जाओंगा तो इससे अपने यह नौकर रख लूँगा जो ठीक है ना भाई हमारी सारी शर्तें मन्जूर है ना जी इस तरह अपनी बेहन की खादिर मेरे बेटे ने अपना सुख अपना सम्मान अपनी दौलत सब कुछ दाओं पर लगा दिया इतने पर भी मेरी बहु ना अपने घर को घर मानती है ना अपने पती को पती ऐसे माहौल में मेरा वहार रिला कैसे होता बेटी फिर भी मा हो ना जब भी बेटे को देखने को आँखे तरश चाती है चली आती हूँ अगर आप मा है तो प्रकाश पी तो आपके बेटे हैं, क्या उनका कभी जी नहीं चाता, क्या आपसे मिले, आपके दुख दर्द पूछे कैसी बाते करती है बेटी, मौका मिलते ही, प्रकाश मेरे पास सिर्फ आता ही नहीं मैने के खर्चे के पैसे भी दे जाता है कहने को तो जिन्दगी चल ही रही है, लेकिन ये भी कोई सिन्दगी है फिर आएगा माजी, आपका घर है हाँ बेटी, जरूर आउंगी, तुमसे बाते करकी मन का बोछ हलका हो गया अच्छा अच्छा जर सुनो तो, इधर आना, इधर अभी अभी जो ओरत टैक्सी में गई, वो कौन थी? क्यों, क्या बात है? हाँ, ऐसी कोई बात नी, मैं तो बस यूहीं पूछ रही थी कि जो औरत मेरे दर्वा से आई, उसे तुम अपने घर ले गई, खाना वाना खिला है, बड़े प्यार से विदा किया मुझे ऐसा लगा, कहीं वो तुम्हारी सास तो नी अरे, क्या बात करती हो आजकल के जमाने में कोई बहू अपनी सास को पूछती भी है मैं उनको अपनी घर में लेकी गई, उनकी खातिरदारी की, तो भला वो मेरी सास कैसे हो सकती है लेकिन ये सब तुम मुझ से क्यों पूछ रही हो, कहीं वो तुम्हारी सास तो नहीं नहीं, ऐसी कोई जल्दी नहीं, अच्छी तरह सोच के जवाब देना, मैं घर में बैठी हूँ शादा, जाख समस्ती अपने आपको हम, तो शुरू हो गई चुगल खोर अपने बाप के कान भरने कैसी हो तुम रुपा, अच्छा बला ना मैं बच्चे का लेकिन तुम उसमें गाली जोड़े विना बात ही नहीं करती है मैं तु समझी थी, तुम्हें बच्ची के पितने का दुख हो रहा है लेकिन नहीं, तरक ते तुम इसलिए रहे हो, कि मैंने उसके नाम को गाली दी मैं पूचती हूँ, इस नाम से तुम्हें इतना लगाञाव क्यों है क्या इस नाम की कोई चुड़एा तुम्हारे सगे वाली लगती है हो, मैं दिवारा से बात नहीं कर रही, तुम से कर रहे Cancer अरे, मेरे बात की नहीं देते मेरे पास तुमहरी बे-मतल्ब की बातों का कोई जवाब palsy बच्छे को भी जिस बात का मतलब समझ में आजाए उसे तुम बे-मतलब कैते हो बगल-वाली घर में जो अवरत रहती है उसका नाम श Tibet यही नाम तुम्हारी बेटी का भी है, क्या इसका कोई मतलब नहीं? बगल वाली तुम्हारी मा को अपने घर में ले गई, ठूस ठूस कर खाना खिलाया, क्या इसका कोई मतलब नहीं? जैक्सी में बढ़ा कर उसे ऐसे विदा किया जैसे अपनी सास को विदा कर रही हो, क्या इसका कोई मतलब नहीं? मतलब है, मतलब यह कि उस वक्त तुम घर में नहीं थी मतलब यह कि तुम किसी सिलमा और यह शॉपिंग सेक्टर की खाक चान रही थी और मतलब यह कि तुम अपनी सास को सास नहीं एक भटेयाल बिकारन समझती हो, इसके ज़्यादा और कुछ नहीं तो तुम्हारा मतलब है, वो परही और यह और सही है और मा घलक? ठीक है, कल तुम्हे इस बात का चाप ही मिल जाएगा कि कौन सही है और कौन घलक? अरे भाई, यह सेब तो आटा यह, इसमें दाग है अरे बीबी, यह तो एक इस दाग है, वो भी सेब पर, पर अगर किसी और पर दाग लग जाए तो, इसका कोई क्या करे? हाँ आप इशार्दा देवी हैं? जी हाँ, क्यों? कुछ खास नहीं, मैं तो यह जानना चाहता था, कि जो कुछ आपके बारे में सुना है, वो सच है न? तुम्हारे घर में कोई बड़ा बुड़ा नहीं है? क्यों? क्या बात है? बेहन, घर में कोई समझदार बुजर्ग होता, तो अब तक तुम्हारे हाथ पीले होते हैं, और इन अफवाओं का मुँ बंद कर देता अफवाएं? कैसे अफवाएं? मौसी, मौसी, इन बगल वालों की यहां आज कुछ है क्या? सुना है, लड़की देखने आये हैं, लड़की? कौन सी लड़की? अरी वही शार्दा, लड़की क्या औरत है, पूरी औरत, यह भी कोई शादी की उमर है? नहीं नहीं, बेहना समझ कहो, शादी होकर यह यहां से कालम होगा, मैं तो परशार चड़ाओंगी. उसके भ्याकित, तुझे क्यों इतनी फिकर? इसलिए कि इस चुड़े के शादी हो, और मेरा घरवाला इसके चकबल से निकले, धगवान ही भला करे उस महले वालों का, जहां यह भ्या कर जाएगी. अरे आईये, आईये, नमस् थीक रहेगा. सुनो जी, मुझे तो दाल में कुछ काला नजर आता है. वरना इतनी बड़ी लड़की, इतनी उमर तो कुवारी थोड़ी बैटी रहेगी. मैं तो कहती हूं कुछ बाहना बना की चले-चलो यहां से. ठीक है. बात क्या है, बेटे, मेरे बड़े भाई भी थीक रहेगा. यह क्या कह रहे हैं आप? सारा प्रोग्राम टे हो जाने के बाद उसे मुल्तवी कर देना कानूनन जुर्म है. देखेने का इसी लड़की को, जिसके बारे में लोग बाग तरा-तरा की बाते कर रहे हैं, चाला की से उसे किसी के गले बांद देना, यह भी नहीं है. हम तुमसे यह भी नहीं पूछ रहे हैं के लड़की का चाल चलन कैसा है? और हम तुमसे यह भी नहीं पूछ रहे हैं के लड़की आज तक कुवारी क्यों बैठी वी है? हम तो सिर्फ यह कह रहे हैं, फिला हाल यह रस्म नहीं हो सकती, क्योंकि शुब गड़ी बी कौन? कौन है? आप जरा नीचे आएंगी? उचा इस बार पहुचकर नीचे उतर ना मेरी आदत नहीं? मुझे तुमसे अकेले में कुछ बाते करनी है तुम्हारी बातों से जरूरी इस वक्त मेरा ये काम है देखे नहीं मैं बाल बाहर रही हूँ वैसे भी मुझे से अकेले में तुम क्या बाते करोगी? बात ये करनी है तो मेरे पती से करो, सारी दुनिया को तमाशा दिखाओ देखो, बात को जादा ना बढ़ाओ तुम पहले अपने पती और मुझे को लेकर लोग उनको काफी बढ़ता चुकी हो बात तो तुम खुद बढ़ा रही हो यहां से फारन चली जाओ वरना मैं चिला चिला कर सारी दुनिया को बता दूगी कि तुम कितनी चादू चीज हो यही तो मैं भी जानना चाहती हूँ कि दुनिया की नजरों में आकर तुम मुझे क्यों गिराना चाहती हो पड़ी भूली बनती है अगर तेरी नियत इतनी ही साथ है तो रहने के लिए तुने यही जगा क्यों चुनी अपने जूटे लाग प्यार में मेरी बेटी में जाड़ों क्यों डाला मेरी साथ की इतनी ललूचत पुदिन की मेरे पट्टी को अपने प्रेम जान में भजाने के लिए न यह सरसर जूटे गलत है मुझे जूटे घहराकर तुम मेरा मू तो बन कर देगी क्या समाज का मू भी बन कर पाएगी समाज के कान भरने वाली भी तो तुम ही हो तुम्हारी एक जूटनी मेरी जिंदीगी तबाह कर दी तु अपने आपको बहुत पवित्र समझती है मैं क्या हूँ यह मैं अच्छी तरह जानती हूँ मुझे तो तुम से सिर्फ इतना कहना है कि तुम अपनी फिलाए जूटी हफवाएं वापस ले लो और अपनी खलती सब के सामने खबूल कर लो ना मैंने कोई अफ़ा पहलाई ना कोई खलती की मैं तो दंकी की छोट पर आज भी यह काऊंगी तु मेरे पती के रखेल है रखेल है रखेल है क्या है बज़ाद लगाए जब जाओ आज यह उखांके पता नहीं ज़व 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 अरे ज़व ने देखो वेन मेरे को गलत मत समझना लेकिन जिस जगा बजना में होना उदर यह के कोई फाइदा नहीं है हाँ मैं तो कहता हूँ यह घर खाली कर दो कहीं और चले जाओ क्योंकि जिदर शक घुश जाता है नहीं खुशी उदर से अलविदा बोलके चली जाती है नहीं गलत मत समझना बेन है क्यों पाल हुआ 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 है अच्छा भैया इस रुटते तुफान का अंत करने के लिए तुने जो रास्ता चुना है मुन्नी वो ठीक नहीं है या अंत नहीं है भैया शुरुवात है न्याई की ये लड़ाई मैं इसलिए लड़ना चाहती हूँ कि आएंदा किसी मासुम और शिरीफ लड़की को बदनामी और जूटी तोहमतों के खाई मेने दखिल दिया जाए मेरी तरह लेकिन मुन्नी मेरी बात तो सुना भैया चलो बिना गपड़ बन नहीं सो गई दुआ तो ये दुआ कैसा पुकार रही हूं तुझे किसी की पुझा में बाधा नहीं जालनी चाहिए इतना भी नहीं जानते दीदी दीदी मैं और तेरी दीदी तुम इस घर में पहले आई और मैं बाद में तो तुम मेरी दीदी हुई न आज से तुम में और मुझमें कोई फरक नहीं आज से ये घर हमारा ये बच्छी हमारी और वो यानि Πिंकी की डाड़ी हमारे पती जा कहा प्रेशरम हमारे पती हां मेरे और तुहारे सांजे पती देखो दीदी, तुम हो उनकी बिहाथ था और मैं हूर अखेल, हम उसमें क्या, साथ फेरे हुए या ना हुए, पती तो हम दोनों के हुए ना, खेच छोड़ो, मुझे तुमसे बात पूछने थी दीदी, हाँ, हमारे पती दीव है कहां के, पंजाब के, गुजरात के, बिहार के, या, कहीं के भी हो, तुम्हें क्या? वो क्या है ना दीदी, अगर ये पंजाब के हैं, तो मैं उन्हें यू फुकारूंगी, मैं के गल सुनो जी, रोटी तयार है, और कहीं ये गुजरात के हैं, तुम्हें यू कहूंगी, अरी ओ धनी जी, जम्मौ पधारो जी, और कही ये बिहार के है, तुम्हें कहूंगी, अरे ओ, पिंकी के बापू, रोटी तयार हो गई रे, जटपटा आजा, तुम सोच रहे होगी दीदी, कि मेरे और इनके बीच में ये खाने का चकर कहां से आ गया, बड़े-बड़े महापुरिशों ने एक ही बात कही है, कि अगर किस इस तरीको, अपने पुरिश का मन जीतना हो, तो उसके लिए दो ही रास्ते हैं, एक खाने का, और दूसरा सोने का, यूँ, हाँ दीदी, उस मामले में तो वो मेरे मुठी में है ही, अब कोशिश ये है, कि खाने के मामले में भी मैं उनको खुश कर दू, और हमारा पती, बस मेरा पती बन कर रहे जाए, सुलो मैं किषिन में सोलो, तेरी ये मचाल, एक तो मेरे घर में घुसाइक, उपर से मेरे पती को अपना पती कहे जारी है, और तेरी ये मजाल कैछल ही कि तुने मुझे अपने पती की रख़् हाँ, कहाँ और आगे भी कहोंगी, एक बार नहीं, हाँ, अगर ये मेरे साथ है तो कोई मुझे कुछ ने कह सकता, कहो तो अपने पते को मैं अपने साथ ले जाओं दीदी बजात, मैं तुछे जिन्दा नहीं छोड़ूगी एक शरीफ और इजददर और के चरीतर पर बेवनियाश्यक की कालिक पोटकर, बहुत बड़ा पाप किया तुमने, चलो माफी मांगों से यहाँ माफी मांगने से काम नहीं चलेगा, इसने भरे बजार मुझे पर केचिड़ उचा ली, मुझे जलील किया बदनाम किया है यह अपनी बेटी के सर पर हाथ रखके सब के सामने कसम खाए, किसने मेरे बारे में जो कुछ भी कहा वो सफिग जूट था, जब तक ऐसा नहीं होगा, मैं किसी कीमत पर यहाँ से नहीं चाओंगी पिंकी, बेटे ममी को लेकर भार चाओ चलो लो ममी, छोर संबख, बीवी ने हजार गलतिया की हो, फिर भी पती का क्या यह वर्ज है, कि गएर और आपनी बीवी को माफी माँदने पर मजबूर करे, तुम अपने आख को पती कैसे हो पती, शादी शुदा होकर भी तुम्हें यह भूले रही, कि तुम्हारा एक पती भी है, तो यह तुम्हारी भूलती है, और अगर आज मैं भी तुम्हें ऐसास दिला दूँ कि मैं तुम्हारा पती हूँ, तो यह मेरी गलती होगी है, इस से पहले कि मैं पती के अधिकारों तुम जिपचाफुन से माफ़ीं मंगो कभी नहीं, मेरे जीतरी ईगिल सो कभी नहीं होगा की मैं हिस घर से कहीं और चिली जाऊ मुझे ढ़के मां कर निकालना आता है और एक दीन मैं तुझे निकालकर होगी, देख लेना सचाईी उगलवाना मुझे भी आता है कहां चले भाईया? माफ करना बहिनिया, हम यहाँ परकास बाबु का घर समझ के आए रहे यह उनी कहता घर है, चलो दूद नापो रोज कितना दूद देते हो भाया एक लीटर आज से हम डेड़ लेंगे, आदा लीटर और डालो का कहतो बहिनिया, क्या हुआ अरे मैं साथ तो एक लीटर दूद का पईसा देने में तमाम हुज़त करते हैं तभी आदा लीटर दूद का पईसा कौन जै? मैं दूगी आएं? अच्छा, अबा समझे तुहार इघर से कोना नाता रिस्ता है का? हाँ, ठीक समझे हो भाया, नाता रिस्ता है और आइसन वैसन नाहीं एक गम खासम खास उई जो मुन्या की महतारी है ना, रूपा देवी हाँ, उनके उनसे हमार बहुत केरी नातादारी है हाँ, मुल्या मुन्नी की महतारी और हम समझ लो बहिन बहिन लागत हैं ऊबड की हम छुट की, मुन्नी की बापऊ हमको ऐसन मानत हैं आइसन मानत हैं जैसे दुई आखे narratives और तो और भाया, उनकी बिटिया भी हमोग olduğu को अपनी अम्मा मानत हैं हाँ, तो यह रिष्टे से तो हम इस घर की मालकीन खुद बखुद होई गई न, का समझें, मैं समझें तुहार ना ते रिष्टेदारी ने तो हमारी खोपड याई खाली कडडाली इल्लो, इतना चाहे निकाल ल्लो, और हमका मापी दियो प्रेमा, ओ प्रेमा, मेरी चाहे लाँ, कहां मर गई अब वही खड़ी रहेगी, यह अंदर भी आएगी अरे, यह यहाँ नहीं है, मैं उनके लिए चाहे लाई थी, शाद मेरे कमरे में गए होंगे चाहे मुझे, आपसे कुछ कहना है मैं जानता हूँ, आप क्या कहना चाहती है, यही ना, कि जो कुछ भी आप कर रही है, वो सही है, यह गलत देखिए, आपके इस धर्म्यूत में, मैं तन मंद से आपके साथ हूँ अरे, मा, क्या बड़िया चाय है, शादी के बाद पहली बार इतनी बड़िया चाय पीने को मिली, जी चाहता है, बनाने वाले के हाथ अफो, सुबह-सुबह शुरू हो गए घर ग्रहस्ते की लोगों को सुबह-सुबह उठकर नाहा दोकर तयार हो जाना जी अभी नौ बजे है, साड़े-नौ बजे से पहले आओगी तन आश्ता मिलेगा, वर्ना नहीं ओके दीदी जी शर्मी की भी हद होती है, मैं पुछती हूँ कि सत्या की जर को घर से भाह मिकालो गया नहीं तुम्हारी बे सरपैर की बातों के लिए मेरे पास टाइम नहीं है आंटी ला रही हूँ बेटा आंटी जा जल्दी लाओ न मैं क्या मर गई हूँ जो आंटी आंटी चिला रही है बोल, क्या चाहिए तुझे तुम्हें किसी चीज का पता है पहले डैडी मेरी चीज संबलते थे, अब आंटी कंबा, आंटी होती कौन है तुम्हारी छोटी बेहन क्या कहा आएंदा इसे हाथ लगाए तो तो क्या कर लेगी मेरा तेरे तांट तोड़के हाथ में रख दूगी मैं इसे मारू, फीटू या कलादा बदू तु भी इसमें बोलने वाली होती कौन है ये मेरी बेटी है मैं तो भूली गी थी कि कि तुम्हारी बेटी है इसे अकेली तुमने ही पैदा किया था मिल्कुल, मैंने पैदा किया है मैंने अच्छा अच्छा, शादी से पहले या शादी के बाद बत्तमीज, तो ये कहना चाहती ही कि बच्ची ना जायत है छीच, इतनी बुरी बात मैं कैसे बूल सकती हूँ मैं तुस्से फितना कहना चाहती हूँ कि पतीदेव के साथ शादी शुदय जिंदगी गुजारने के बाद ही पिंकी पैदा हुई है ये भी कोई पूछनी की बात है तुम्हे तो दुनिया भर में गाती फिरती हो कि तुम्हारे पती और मेरे बीच कुछ कनेक्शन है तो सुनो तुम और तुम्हारे पती की बीच कुछ कनेक्शन है तुम्हारे पती और मेरे बीच कुछ कनेक्शन है तुझे यहां से जाने के लिए तैयार हूं, लेकिन एक शर्त पर तुम्हें अपनी गलती मानने ही पड़ेगी, सब के सामने यह कहना होगा, कि तुमने आज तक अपने पती और मेरे बारे में जो कुछ भी कहा, वो सब जूट है, मैं मर चाओंगी लेकिन यह बात कभी नहीं क आओ मैं तुम्हे स्कुल चपर देता हूँ, यह लो पिंकी, अरे एक मेरे रुकिये जी, मुझे भी ओफिस डॉप करती हो जाएगा, ठीक है, अच्छ दीदी, किचन में मैंने दूद रख दिया है, जब जी चाहे पी लेना, और शां को खाने पर इंतजार मत करना, हमें दे जब ममी को फोन दो, क्या, सब वेशनु देवी चले गया और मुझे बताया भी नहीं, दियान में, ओ माइग, तेरे दिमाग किदर है, जोकर भीडाना, अरे, तुझे पता नहीं, आजकल बहुत परिशान है, बीचारी, क्यों, अरे, सौच जो गुसाई है घर में, छाती प रूपा, तुम उनक बताया नहीं, आरे, हमारे होते वे तेरे को कोई डरने का बात नहीं है, आरे, अपनी कुड़ी तो बड़े-बड़े शेरों को चुहा बना चुकी है, और तिन उस गीदर से क्या दरना, और जब गीदर की मौत आती है, तो वो शेहर की तरफ भागता है अरे, अपन तो उस चुड़ेल को तेरा घर से ही नहीं आका शीया जो निकाल के भार फेकेगा, कमां गर! अब, वो दायन, भार निकाल hijos, सोओ ठीक है, मैं देखती हूँ अरे डॉली, ये अचानक तेरा चेहरा, निम्बू जैसा पीला क्यों पर गया? अरे पीला भी कहा? वो तो खुद ही अपने आप ने चोड निम्बू हो गई है, एकदम पोकल, क्या हुआ डॉली? तो तुम ही हो, जिसे देखकर हमारा एगेनर डर कर चला आया, कोई बात नहीं, तुम्हारे लिए तो हम ही काफी हैं, कमान गॉल अरे ठहरो, ठहरो, रूपा, ये सच है कि अपन तुम्हारा बेस्ट फ्रेंड है, लेकिन ये भी सच है कि तुमसे पहले अपन शार्दा का बेस्ट फ्रेंड होता, जिसे वेरी वेरी नाइस गर्ल, तुम्हारे पती को फुट पास से उठाकर एक सक्सेस्फूल अग्नी बनाने वाला कौन है, ये परिष्टा I'm very very sorry Sharda, I really am, girls अभी इदर अपन का कोई काम नहीं, आपन इदर आया था एक फ्रेंड का help का वास्ते, तूसरा फ्रेंड को प्राब्लम में डालने का नहीं, okay? फूरी जब तक तुम्हारे बते घर वापस में आजाते है, तुम कहीं नहीं जा सकते हुआ रूपा, कहा जा रही हूँ? मैं जा रही हूँ, चीखने के लिए, चिलाने के लिए, दुनिया को ये बताने के लिए कि मेरे साथ क्या अन्या हो रहा है तुम तो पहले ही बहुत चिला चुकी हो, अब बागी के बच्चे हो? बहुत कुछ, बहुत कुछ नया क्या नया? तुमने कहा था मैं एक शक्की बीवी हूँ, है ना? मैं लोगों पर जूटे इल्जाम लगाया करती हूँ हो, तुम इस औरत को नहीं जानते हैं और ना ही, इसके साथ तुम्हारा विश्टा है है ना? तुमने आज तख मुझे तोका दिया मेरे साथ परेच किया मगर आज सुम्हे अपनी बैटी की कशम कहकर कहने पड़ेगा कि तुम इस औरत को नहीं जाना कुश रख I वो भीग नहीं थी, इनका अपना पन था, बड़क पन था ओ, सरक पर तो हजारों भीकारी पड़े रहते हैं, लेकिन अपने पन की ये मीठी बरसाथ, सिर्फ तुम ही पर क्यों? बड़क पन का ये दिखाऊ, सिर्फ तुमारे लिए है क्यों? तुमारे जैसे छोटे दिल वाले लोग, बड़क पन का मतलब नहीं समझ सकते रुपा ठीके, मैं छोटे दिल वाली हूँ, लेकिन एक दिन तुम्हे अपनी गल्ती का एसास होगा तब तुम जानोगे, कि समाज की नजरों में तुम कितने बड़े कुनेकार हो मैं तुम्हारा गर छोड़कर जा रही हूँ, और यहां तब तक दुबारा कदम नहीं रखूंगी, जब तक तुम्हे तुम्हे तुम्हारे की एकी सजा न मिल जाए रोकेनों से, घर के इज़त बाहर जाकर तमाशा न बन जाए तमाशा तो उसने बनाई दिया है, आपका, मेरा और अब खुद का भी आज रुपा ने इस घर की चौख़टी ने लांगी, घरस्तिक उस लक्षमन रिखा को लांगा है जिसकी सीमा में रहकर ही कोई परिवार सुखी दा सकता है मैं आ कम इन सार्व प्लीज कम इन ये तुम्हारे ट्रांसफर आउर्डर्स मेरे ट्रांसफर आउर्डर्स? हाँ, तुम्हे आज ही रिलीव होना है देली के लिए लेकिन सार, मुझे यहां आये हुए सिर्फ तेनी मैने तो हुए है इतनी जल्दी ट्रांसफर के वजह है अब बजे भी सुनना चाहोगी, तो सुनो, तुम्हारे महले के लोगों ने तुम्हारे खिलाफ ये लिखित शिकायत भेजी है, कि परकास चंदर नाम के एक शादी शुदा मर्द के साथ ना सिरफ तुम्हारे नाजाइस तालुकात हैं, बलके समाज को उंगूठा दिखा कर तुम उसी के साथ रह भी रही हूँ, इस से पहले के चारों तरफ हो रही तुम्हारी बदनामी का असर हमारे बैंक की साथ पर पड़े, तुम्हारा यहां से ट्रांसफर कर दिया गया है, सिर्फ अफवा की बुनियाद पर मेरा ट्रांसफर कर दियना, बहुत बढ़ा अनिय कर दिया है, इसलिए हमने यह कदम उठाना मुनासिब समझा Sir, अगर मैं यह और उस्विकार नहीं करती, तो नेमों के मताबिक मुझे नौकरी छोड़नी पड़ेगी और अगर मैं स्विकार करती हूँ, तो मुझे अपना सम्मान खोना पड़ेगा इसलिए मैंने फैसले किया है, कि मैं खुदी इस्तिफादे दूए एक बात और अच्छी तरह समझ ले बुड़ाओ वजलुचे लफंगे के साथ, अगर मेरी बहन को जबरदस्ती भेजने की कोशिश की तो याद रखना, यहाँ खोन की नदिया बह जाएगी नहीं, यहाँ नहीं, यहाँ नहीं अरे आओ प्रकाश आओ भाई लग भाउजी लंबी उमर है तुम्हारी, तुम्हारी बारे में बात हो रही थी, जी ते रहो बेटे आहाहा, बड़ा प्यार उमर रहा है पहने इसे पूछो, यहाँ क्या करने आया है मेरे ख्याल से उस चुडेल ने मेरे पलंग पर सोने से इंकार कर दिया शायद ये नए पलंग के लिए पैसे मांगने आये हैं कोई भी आदमी उस घर में आना पसंद नहीं करेगा जहां पर उसकी बीवी उसके अगाउपर नमक छिड़कने के लिए बैठी हो अपने आत्मसनमान का गला घोटकर आज मजबूरन मुझे यह आना पड़ा तुम्हें घर वापस ले जाने के लिए वो भी इसलिए हैं कि मैं किसी बेकसुर लड़की की बेजित का कारण नहीं बनना चाहता है पड़ी फिकर है उसकी अरे बेज़दी तो उसकी होती है जिसकी कोई इज़द हो लेकिन मुझे कोई तो उसकी जग अगर तू होती तो अपनी इज़द का कच्छना कराने में कोई कसर नहीं चोड़ती चांती है वो लिड़की कहां रहती है मेरे शरीफ दामाद के घर में जिसकी नज़र लक्षमन की तरह पराई औरतों के पाउँ से उपर नहीं उठती आए हाए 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 लक्षमन की तरह देखो तो कैसा दामाद मिला है इनका रे हाथ पाउँ सब कम चलाओ भुड़ापा है गीड़ पढ़ोगी मर जाओगी दामाद जी मैं हाथ जो के कहता हूँ इसके घलतियों को माफ कर दो और इसे अपने साथ खर ले जाओ तुम सब काम खोल कर सुन लो जब तक वो बच्चलन और तो घर से नहीं निकाली जाएगी मैं वहाँ कदम भी नहीं रखूंगी चाहे इसके लिए कोई मेरी जान भी क्यों न लेले लेकिन मैं तुम्हे आज शाम तक का मौका दे रहा हूँ अगर तुमने घर आकर सारे महले के सामने उन गंदे शब्दों को वापस नहीं लिया जो तुमने एक शरीफ और इजददार आउरत के लिए कहे थे तो आइंदा इस घर में मैं नहीं मेरा वकील आएगा तलाक के कागजात के साथ यह के कह रहे है दामाद जी माफ किजी बाबजी मैं मजबूर हो चुका हूँ तुमारी इस बत्तमिजना मुझे भी कुछ करने पर मजबूर कर दिया है लेकिन मैं तुमारी तरह कोई वकील फकील नहीं भेजूंगा अगर आज शाम तक तो मैं तुमारी इस लाटली बहन को इस घर से धक्के मारकर उठागर बार पेदूंगा मेरी बहन ने किया क्या है जो तो इस घर से निकाल देना चाहता है क्या यह कभी अपने बेटे को ताले में बंद करके जिरमा देखने गई क्या कभी इसने अपनी सास से बेगावनों की तरह मुह मढ़ाए क्या तुझ जैसे निकम में आदमी को इसे देवता के रूप में नहीं बुजा मुझे निकम मोगाता है तेरी ये मजाल मेरे एक तुकड़ों पर पलने वाला अज मुझे भी हाथ उठा रहा है जिस पत्नी के बदावा तुझ एश कर रहा है तुनिया तुझे इसद की नदों से देखती है आज तु उसी को कर से निकाना चाहता है अगर मेरे बहन को कुछ हुआ भाया मेरे ही घर में मेरे पती पर हाथ उखाने की तुम्हारी हिप्पत कैसे हुई तुम अपने बहन कुछ इतना ब्यार करते हो कोई दूसरा भी अपनी बहन से उतना ही प्यार कर सकता है तुमने मेरे प्यार की खाते बहुत कुछ खोया है भाया आज इसे बहन के प्यार के लिए एक कामा कर दो उस अउरत को अपने घर से निकालकर मेरी भादी को इजद के साथ अपने घर ले जाओ और अगर तुम मेरी इतनी सी बात नहीं मान सकते तो समझ ले ना कि तुम्हारी एक बेहन थी जो मर गई बैया तुम शुट समल गए समल गए एक माट उपर छोड़ के आता हूँ सोला देता हूँ इसको चल मेरा है तुम्हे बुरा लग रहा होगा कि मैने शराब पी प्रकाश ने भी शराब पी उसे तो ठीक से पीना भी नहीं आता यह तो अच्छा हुआ मेरी नजर उस तो पड़ गए और उसमें यहां ले आया पेचारा बहुत बहुत परिशान मालूम होता है तुन्हें तो बड़ी आसानी से क्या जिया कि यहां से चले जाओ अपनी समस्या में आप सुल्चा लूँगी लेकिन तू क्या समझती है कि तेरा भाई तुझे मुसीबतों की चक्की में पिसने के लिए अकिला छोड़ लेगा अरे क्या तेरी प्राब्लम मेरी प्राब्लम नहीं मेरे पास मेरे पास दिल नहीं और सुन एक भाई को उसके करतावियों से दूर हटाना कारूनन जुन में है कारूनन जुन में प्राब्लम गुड मॉनिंग पिंगी बेटी अरे क्या हुआ मैं तुमसे बात नहीं करूंगी क्यों एक तो रात को देर से आये उपर से नजाने क्या-क्या बोल रहे थे पता है आंटी कितनी परेशान हुई सारी बेटी बोलना है तो हांटी को बोलो ना मुझे क्या बोलते हो मेरी वज़े से आपको बहुत तकलिफ उठानी पड़ी I'm sorry सोचा शायद गुहमों की आग शराब के सलाब से बुच जाएगी लेकिन वैसे मैं पीता नहीं हूँ अपने दर्द से लड़ते लड़ते मैं ठक्या हूँ तो तभी खत्म हो भी इसलिए आप यह मत समझीगा कि मैं इस शहर में पुराने रिष्टों के वज़े से चलियाई हूँ मैं तो यहाँ एक और एक आगस कितरा आई थी जिस पर आपके बीवेद में बदनामी के साही उडेल कर मुझे कहीं का नहीं छोड़ा मैं मैं इस घर में वही दाग धोनी की रादे से आई थी लेकिन इसके बदले अगर किसी मासम से उसके माँ बाप छिन जाए यह मुझे मंजूर नहीं मैं समझा नहीं मेरी वेज़े से पिंकी की माँ घर चोड़कर चलिगे और अब बापने भी शराप का रास्ता पकड़कर बच्ची से दोड़ जाने का फैसला कर लिए मैंकिन मैं ऐसे नहीं होनी दूँगी आपकी बतनी से सच कबोल करवाने का इरादा छोड़ दूँगी मैं यहां से चली जाऊंगी एक आप हैं जो समाज की उर्ती हुई उंगलियों का निशाना बनने के बावजुद मेरी पेटी के लिए अपनी हार मनने के लिए तयार है उम्र भर एक जूटे कलंग के साथ जीने के लिए तयार है और दूसरी तरफ रूपा है जो अपनी पेटी की ममता को बलाकर आपको रुस्वाई के आग में चलने के लिए छोड़कर यहां से चली गई नहीं मैडम नहीं जिसके लिए मेरे मन में इतनी इज़त हो उसे दिल दिल करके मरतावा नहीं देख सकता मैं आपको उकम तो नहीं दे सकता इलतजा कर सकता हूँ आप तब तक इस घर से न जायें जब तक रूपा अप पर लगाए शर्बनाग इल्जामों को वापस नहीं ले लेती बरी बहार में खिजा क्यों जली आई है कि नजर किसने मेरे फूल को लगाई है तेरे घमों से गुल्शन की आग क्यों भराई है ये हमारे जजबात थे अगर हम चाहते हैं तो अपने मुझे भी कह सकते थे मगर तुम तो जानती हो हम जो भी करते हैं जरा हट के करते हैं सच मुझे देखकर बड़ा दुख होता है के भरी जवानी में तुम यहां तिल-दिल करके जलती रहती हो और वहां तुम्हारा दिल फैक मियां घैर और ओरतों के साथ में इश्की शत्रंच खिल रहा है यू बैठे रहने से काम नहीं चलेगा देखो तुम्हें भी इट का जवाब पत्तर से देना चाहिए अभी भी कुछ नहीं बिगडा मैं भी वही हो तुम भी वही हो और हमारा प्यार भी वही है बस बीच में चोटी सी दिवार है उस दिवार को अटा दो और हम दोनों एक हो जाएंगे ये मंगल सूत्र की इसने मुझे थपड मारा इसका जवाब गुल्शन देगा लेकिन जरा शिव बिना केलाश, राम बिना योध्या और प्रकाश बिना ये दुकान अंधेरी है जब तक अपनी परिशानियों से छुटकारा पाने का कोई रास्ता नजर नहीं आता तब तक ये दुकान बंद रहेगी लेकिन मैं अपनी परिशानियों से तुम लोगों को परिशान नहीं करना चाहता हूँ तुम लोगों की तंखवा हर मेहने की पहली तारिक को तुम लोगों के घर-घर में पहुंच जाएगी मालिक बरसों से हमने इस दुकान का नमक खाया है अगर छोटा मुबड़ी बात ना लगे तो आप कुछ दिनों के लिए अपनी सारे चिंताएं भुलाकर अपना पूरा दिमाग घर की उलजने सुलजाने में लगा दीजिए भगवान ने चाहा तो सब ठीक होगा पुत्ली बाई के साथ रहते रहते मैं तो भूली गया था मेरे पास दिमाग भी है बाबुजी आपने अपना घर छोड़ने का फैसला किया ये गलत है हमारे साथ रहने का फैसला किया ये और भी गलत है घरों में तो यह सब कुछ चलता ही रहता, इससे घबरागर आदमी अपना घर बीबी बच्चे थोड़ी चोड़ी देता क्यों नहीं, मेरा फैसला तो तभी बदलेगा, जब पुतली भाई चाप धरम पत्नी का धिमाग ठिकाने आए, और वो अपनी लाडों को वापस बेज़ दे, क्यों, मेरी स्कीम बढ़िया है ना नहीं बाबुजी मुझे ऐस सब पसंद नहीं, पसंद तो मुझे भी नहीं, लेकिन वो कहते है न, लोहा ही लोहे को काटता है, तो जाने दो, यह सब स्वादिष्ट मिठायां साने रख्यों, तो वो कुईन इनकी गोली को क्यों याद करें, शुरू करो, शुरू करो, हो ज कर रहा है, जैसे कि, रामवान मलम, सुन, जो मैं बाजा, जी बाबजी, स्टैंप पेपर कहां मिलेगा, अब इसकी क्या जरूदा पड़ी बाबजी, बेची, तिरी सास में, आज 30 साल से, गोबर जैसी बे स्वाद चीजे खिला खिला कर, मेरे स्वाद की अर्ची उठा दी आज ये रसकुले काकर, मेरी बेजान जीव में फिर से चान पड़ गई, इसलिए, आज मैं अपनी सारी दौलत, उन हाथों के नाम लिग देना चाहता हूँ, जिन्होंने ये रसकुले बनाए है, नाना जी, नाना जी, आंटी आपको इससे भी बढ़िया मिठाई बना के ख अच्छा, अच्छा, आप लोग चाहे भीजे, मैं पिंकी को स्कूल छोड़ के आती हूँ, ठीक स्कूल छोड़ाओ, उसके बाद मिठाई बनाना, बढ़िया मिठाई मेरे लिए है, टाटा नाना जी, भागवान ने इन दोनों के बीच जो प्यार का बंधन बाद दिया है, मुझे कोई नहीं तोर सकता, मुझे भी इसी बात का डर है, ओसम दोला है, मायावान होई, अरे माया ऐ, सिर्ग मेरे कप्र हैं नहीं बज्दे, मेरा दिल, मेरा दिमाग सब कुछ बजल गया है, मुझे लगता है उस चुडेल ने जैसे खिला बिलाकर इनको बसने कर लिया है न वैसे ही बापू पर भी चादू फेर दिया है क्या खिला ऐसा बापू प्राम के लड़ू सालों की करवाहट के बाद आज मुझे किसी के हाथों की रस्परी मिठाईयां मिली इसकी मिठास ने मेरे भीतर सोए मर्द को जगा दिया आज मैंने जाना कि वही घर स्वर्क हो सकता है जिसका मर्द उसका स्वामी हो क्या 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 स्वर्क स्वामी बाते तो ऐसे कर रहे हो जैसे सीधे स्वर्क से सिधा रहे हो बिल्कुल प्रकाश का स्वर्ट जैसे घर देखे लिए मुझे मालूब हुआ कि आज तक मैं नर्ख भोग रहा था तुम्हारा दिमाख खराब हो गया जिस घर में तुम्हारी बेटी की सौतन तुम्हारे दामाद के साथ बुच्छरे उड़ा रही हो उस घर को तुम स्वर्ट के लिए इस सब बंदी बाते बोलते हुए शरम नहीं आती तुम्हे किसे दुमकों से जा रहे हो वो प्रकाश को नहीं प्रकाश की बेटी को सीने से लगाय रखी है उस पर सौव सौव लांचल लगाकर तुम्हारी मुर्ख बेटी यहां चली आई पेटी पेटी एक स्ट्री के लिए पती और बच्चे से घर बनता है अभी भी वक्त है अपना घर अपने पती अपने बच्ची को बचा ले हैं यह ऐसा नहों कि तेरे घर में जो है वो बन गई तेरी बच्ची की मां और तू सरफ आंटी बनकर रह गई काम करेगी बोलो घर जाकर डैडी से कहना, डैडी डैडी मैं तब तक खाना नहीं खाऊंगी जब तक आप आंटी को घर से बाहर नहीं निकालते और मम्मी को घर नहीं ले आते कहोगी न? अच्छा बता, क्या कहेगी? मैं कहूंगी जागी जाडी मैं तब तक खाना नहीं खाऊंगी जब तक आप आँपी को घर से बाहर नहीं निकालेंगे और मम्मी को वापस घर नहीं लाएंगे ऐसा मम्मी ने कहने को कहा है मुझे रूपा से अकेले में कुछ बाते करनी है अगर आप लोगोंगी इजाजद हो तो अब बात करने को बचा ही क्या है तुम चुपरो पेटा अपनी बीबी से बात करने के लिए किसी की इजाजद की जरूरत नहीं होती बाव जी इस घर में बस एक आप ही समझदार है लगता है सब ठीक होगे बेटा जी हाँ तो रूपा को तुम सार ले जारो ना अगर वो मेरे साथ अकेले चलने के लिए तयार है तो मेरा ये मतलब नहीं था बाव जी फिर मैं उनकी बात कर रहा था जो रूपा के हमेशा के साथ ही बन चुके है मतलब? मतलब ये रूपा का जूटा अभिमान उसकी जिद, हिर्शा, द्वेश, बदले की भावना अगर वो इनको हमेशा के लिए छोड़ने के लिए तयार है तभी मैं उसे अपने साथ ले जाने के लिए तयार हूँ मेरी बेहन पर तुरे जो जूम किया है उसका जवाब तेरी बेहन की हट्डिया तोड़कर मैं आभी देता हूँ ख़दा, एक भी ख़दम आगे बढ़ा है तो मैं तरी टांगे तो उर दूगा पेटे, सारा घर जब तुम्हारे खिलाफ हो चुका है तब सिर्फ मैं ही तुम्हारे साथ था तुम्हारे इज़त करता था मैं ये नहीं कहता कि मेरी बेटी ने कोई गलती नहीं की लेकिन तुम्हारे जैसे समझदार आदमी का भी बीवी को बेदर्दी से मारना ये गलत है पर तुम्हें रूपा में फरकी किया रहा पिंकी, इधर आओ बिटा आँटी, मैं बहर खिलने जाओ लेकिन साड़कपर मत जाना अच्छा आँटी पिंकी शादा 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 सुनी आपने करें पिंकी को देखा? नहीं बैंस, मैंने तो नहीं देखा सुनी, पता नहीं पिंकी कहां चलीगी मैंने तो उसे इस तरफ नहीं देखा यहीं तो थी ही तो यहीं कहीं खेल रही होगी? सुनि पिंकी यहां खेल रही थी पता नहीं कहां चलीगी अरे तुझे क्या पता होगा? जिसे बच्चा जननी का दर्ड ही न सहाँ हो पराई ओला तो पराई होती है क्या बोलागीे बैं क्या है बें जोने अपने गाम करोने, चबर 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 अख़ा दिन करते रहता है, सुनी, पिंकी नजर नहीं आ रही है, शार्दा बेन फिकर क्यों करता है, मिरी जाएगी बच्ची, मैं जा कि टेलिफून करता हूँ प्रकास भाई को, आप फिकर मत करूँ ला, बेबी शार्दा वुर्फ पिंकी, ये बच्ची कर शाम से ला पता है, उमर छे साल, रंग गोरा, कर लगबग साड़े तीन फुट, जिसे इस बच्ची का अता-पता मिले, वो नजदी के पुलिस टेशन पर संपर्ट करें. आप ही शार्दा देवी हैं? जी, बच्ची का कुछ पता चला? हमें खबर मिली है कि बच्ची का खून हो गया है. क्या है? यह नहीं हो सकता. हो चुका है. और उसी खून के अद्जाम में हम तुम्हें गरफतार करने आज़ें. यह अब क्या कह रहें? मैं तो? जो कुछ कहना है, पुलिस टेशन चलके कही है. लेकिन इंस्पिटर साब? मेरे साथ चलिए. लड़की की मा और मामा ने तुम्हारे खिलाब रिपोर्ट दच कराई है. लड़की के बाप के साथ तुम्हारा नाजासिश्टा था. और चुंके वो लड़की तुम्हारे प्यार के बीच कांटा बन गई, इसलिए तुमने उसे माई डाना है. यह जूट है, इंस्पेक्टर. यह मेरी बेटी से इतना प्यार करती थी, जितना उसकी सगी मा ने भी नहीं किया. यह जूटी रिपोर्ट उन लोगों ने इन्हें फसाने वो बेज़ज़त करने के लिए किया है. मुझे पूरा यकीन है मेरी बेटी को कुछ नहीं हुआ है. यह सिर्फ मेरी बीवी के एक चाल है. मेरी आपसे रिक्रिस्ट है कि जल्द बाजी में आप लोग कोई गलत फैसला न करें. बिना सुबूत के पुलिस गलत फैसले पर पहुँचती है नहीं. हमदार! जिस दिन बच्ची गुम हुई, उस दिन यही कपड़े पहनी हुई थी न? यही जूते, यही चूड़ी और टॉप्स. लेकिन इंस्पेक्टर, इन सबूतों की आधार पर आप इने कातिल के से ढहरा सकते हैं? इसलिए कि एक और ठो सुबूत हाथ लगा है. बहुत सॉलिड यह घड़ी है. लेकिन यहां कैसे आगई? यहां नहीं, यह घड़ी हमें मौकई वारदात पर मिली है. कहते हैं न, मुझरिम कितना ही शातिर से शातिर क्यों न हो? कही ना कहीं गलती, कहीं बैठता है. नहीं, मैंने कुछ नहीं किया. मेरा एकि इंकी जी मैंने कुछ नहीं क मैंने कुछ नहीं हुआ. मैं तो, मैं तो से कितना. मैं सच कहती हूँ. मैंने उसे नहीं मरा. मैं खातिल नहीं हूँ. जोर अनर, गवाफ पांडूरंग का बयान, मौके वारदात पर मरी हुई बच्ची के कपड़े, और खुद मुल्जिमा की घड़ी से ये साफ जाहिर हो चुका है, कि अपने और अपने हाशिक के बीच का काटा निकालने के लिए, मौके मुल्जिमा शारदा देवी ने बच्ची को बेहमी से गत्ल कर दिया, इसलिए मैं ये अदालत से दर्खास करूंगा, कि समाज और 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 कलंक लगाने वाली इस कलंकी ता और और को सफसे सफसलदा दी जाए, ताके फिर कोई खुदगर्ज और इतना भयानक ज पर पहुंचने के लिए मजबूर कर रहे हैं, जबकि ये बात सभी जानते हैं कि सिक्के का एक दूसरा पहलू भी होता है, जिससे नदर अंदाज करना कानूनन जुर्म है, Your Honor, सिक्के के इसी दूसरे पहलू, यानि कि शारदा देवी पर लगाएगे इल्जामों पर उनके मैं एक नई रॉष्णी डालना चाहता हूँ, इजावजत है, ना, मुन्या, तुम कहा चले हैं, तुम तो मेरी सर्चलाइट हो, तो तुम्हारा नाम पांडू है, जी साब, पांडू रंग क्या काम करते हो, मच्छी पगड़ता हूँ साब, दरिया पर, जी साब, तो मंगल तुम्हारा मतलब है कि कातिल ने तुम्हें गवाह बनाने के लिए पहले तुम्हारे साब ने अपनी घड़ी उतार कर रखी, और फिर बच्ची के कपड़े, और फिर देखते ही देखते, उसे पानी में धखेल कर माल डाला, और, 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 ये बात सभी अच्छी तरह जानते हैं कि समुंदर इंसान की तरह लालची नहीं होता, वो अपने अंदर कोई चीज चिपा कर नहीं रख सकता, इसके बाद भी अगर बच्ची का कतल हुआ होता, तो लैरो ने लाश को किनारे पर पठक दिया होता, और अब त पैसे मिले थे, जूठी कवाई देने के, कितने पैसे मिले थे? तो आप रूपादेवी हैं, जी, आप कितना पड़ी हैं? बी ए, और आपके पती? मैट्रिक, बी ए पास होते भी आपने एक मैट्रिक पास लड़के से शादी की, ये कैसे? ये शादी मैंने नहीं की, मेरे पिता ने करवाई थी. इसका मतलब आपकी शादी में कोई दिर्चस्पी नहीं थी, कोई मर्जी नहीं थी. Objection, Your Honor! शादी में दिर्चस्पी लिए बिना ही, ये एक बच्चे की मा कैसे बन गई? Your Honor, इस तरह मेरे और मेरे गवार के बीच में टांगणाना कानूनन जुर्म है. You may proceed. आखरी बार अपनी बच्ची को कब मिली थी? उसकी स्कूल में. आप उसकी स्कूल क्यों गई थी? पच्ची से ये कहने, कि वो अपने डैटी से मुझे मिलाने में मदद करे. ओ, मतलब ये कि बच्ची तक तुम्हें तुम्हारी ममता नहीं, तुम्हारा स्वात खीच कर ले गया. और जाहिर है कि जब बच्ची ने तुम्हारी बात नहीं सुनी तो तुमने उसे पीटा होगा. और ये सोचकर कि बच्ची ने तुम्हे तुम्हेरे पती से मिलाने में कोई मदद नहीं की, तुम्हे उसे एक फाल्तू चीज समझ कर बैचारी को ख़त्म कर दिया होगा नहीं, नहीं, मैंने इस नहीं किया औबजेक्शन, यूर उनर, क्या दुनिया की कोई भी माँ अपने छोटे से सुआद के लिए खुद अपनी आउलाद का खुन कर सकती है अरे क्यों नहीं कर सकती, माँ भारत सीरल में गंगा ने अपने बेटों को पानी में नहीं बाद दिया था क्या, बात करते हो याद, पतल क्या तुम्हारा मैं पूरे यकीन के साथ कह सकता हूँ कि बच्ची की गातला खुद उसकी मा रुपा देवी है I object, Your Honor, मेरे काबिल दोस्सिर्फ हवा में बाते कर रहे हैं, अभी तक इनके पास कोई सबूत या ऐसा कोई गवाद नहीं मिला है, जिसने अपनी आखों से रुपा देव को कजल करते ही भी देखा हो, इसलिए Your Honor, मेरी चिरा भी पूरी नहीं हुई है You may proceed Thank you ये जो औरत आपके सामने खड़ी है, इसे आपने पहले कभी देखा है जी हाँ कहाँ मेरे बगल वाले घर में क्या ये औरत अभी भी वहीं रहती है नहीं, अभी मेरे घर में रहती है आपके घर में? क्या आप अदालत को इसकी वज़ा बता सकती है मैं बताता हूँ, क्योंकि आपके खयाल में आपके पती में हाँ तुमने अपनी आँखों से कभी कुछ देखा? नहीं, मैंने सोचा सोचा, सिर्फ सोचा रूपा देवी, देखा नहीं और अभी मेरे काबिल दोस्त ने कहा कि बिन अपनी आँखों से देखें किसी फैसली पर पहुंचना गलत है जबकि रूपा देवी ने बिन अपनी आँखों से देखें मेरी मुवक्ला शार्दा देवी पर ऐसे घिनोने इल्जाम लगाए हैं कि उनका खुद अपने महले में सर उठा कर चलना नामुम्किन हो गया उनकी पर्मनेंट नौकरी चली गई यहां था कि बिचारी की सगाई भी तूट गी यूर आनर अगर किसी को जान से मार देना कानूनन जुर्म है तो किसी के चरित्री की हत्या करना भी एक संगीन जुन से कम नहीं जो रूपा देवी ने किया है जिस ओरत को ऐसे अपराद करने की आदत सी पर जाए उसके लिए अपनी बच्ची को मारना भी बहुत बड़ी बात नहीं इसलिए मैं अदालत से दर्ख्वास करता हूँ कि श्रीमती रूपा देवी को उनके अपराद के लिए उचित धंड भी आ जाए इस मौआमले का फैसला अदालत कल तक मुल्तवी करती है आओ आओ रूपा रानी वो आए गुल्शन के घार कभी हम तुमको कभी अपने आपको देखते हैं कुल्शन मेरी बच्ची कहा है बच्ची यहें कहें खेल रही होगी तुमने कहा था कि तुम्हारी तर्किप से मेरे पतिस औरत को बाहर करके मुझे घल ले जाएंगे इसलिए इसलिए मैंने तुम्हें अपनी बेटी का अफारण करने दिया लेकिन अदालत में पांसा पलग चुका है उल्टा इल्जा मुझे पलगाय जा रहा है इससे पहले कि इस जुटे खेल के कारत मुझे हद कडिया लगे मुझे मेरी बच्ची वापस कर दो बुल्शत मेरी बच्ची वापस कर दो अफा घवरा मत रूपा अरे कहीं ऐसा भी हुआ है कि गवाई मुझरिम बन जाए देखो तुम मुझे पर भरोसा रखो जस औरत में मुझे मेरी नौकरी चीनी है जस दिन मैं उससे बदला ले लूँगा तो मैं तुम्हारी बच्ची वापस कर दूगा तुम बिलकोल बच्ची मत करो, तुम जाओ ं हैं? بिलकोल चिंतामत करो, शाबश जाँ, जाँ रे safe faith isin disa, ठीक हो जाएगा तुम्हारी बच्ची तुम्हें मिल जाएगी और तुम्हारी बच्ची क्या तुम्हारा हस्बेन भी वापस आ जाएगा अच्छा बच्चू तो ये बात है तो अब तेरे साथ भी जो कुछ होगा ना जरा हटके होगा क्योंकि हम किसी से कम नहीं समझाने हैं रुख जाए है यह अनर! बच्ची मिल गए और जिन्दा है! यही है वो शक्स, जो मेरी बच्ची की जिन्देगी से केल रा था, इसी नहीं से किरने किया था! मौसी, यह सब लोग कहां जा रहे हैं तुम्हें मालूम नहीं, सब लोग शादी में जा रहे हैं, शादी? वाल मेरी थ को रहे हैं तुम्हें और जादी में जादी से कहां जांज मोसी की जादाी लोग कãosे आन tek naught है टो हुआ हैं, लोग औरहे हैं! यहाए सब लोग को! बच्स्वा बंद करो! ए, मेरे कहने पर तुम यहाँ होए, मैंने तुमको पैसे दिये, इन मैडम के कहने पर बंद कर रहे हो, यह कानून अन्जुर मैं है, चलो शुरू करो! आव आओ, बेन आओ, ये लो, फूल डालो! आओ, बेटी, ये बड़ अच्या शुगून है, ये फूल भगवान ने अपने हाथों से तुम पर बरसा है, जाओ, अपना काम करूँ! पीता जी, आपकी आँखों के साब में आपकी बेटी का संसाल लुट रहा है, आप उसे रोकने के बजाए बढ़ावा दे रहे हैं! खरे-खरे, क्या देख रहे हो? काम वाम करूँना जाकर, अहां, मैं तो जाता हूँ, मेरे को दूसरा भी बहुत काम है, जैसी करणी, वैसी भरणी, जो जैसा भूएगा, वैसी फसल काटेगा! पिता जी, यह क्या मा, जब भी मैं मुसीवत में होती थी, तो तुमने मेरा साथ दिया, मेरे आसों पहुंचे, और आज, अपनी बेटी का मंगल सुतर चीन कर, बढ़ाई आरत ये गले में डाल रही है! क्या कर रही हो मा, फालतू आ रहा तो सब फालतू बाते क्यों कर रही हो, पुजा की थाली तेयर करो, मौरत का समय हो रहा है! पहिया, अब तुम्हारे लिए में फालतू हो गई, ठीक है, ये लो, सुनिये, अरे, आप, आईए, आईए, पिंगी बेटे, जरा इने बिठाईए, आईए आउंटी, आउंटी, तुने मुझे आउंटी कहा, देखो, तुम बदले, तुम बदले, मेरी बेटी की होते हैं, इनके साथ जो जैसा वयवार करता है, इनके दिमाग पर वैसी चाप पड़ जाती है, जो लाग चाहने पर भी मिठाई नहीं जा सकती है, अब आई गई हो, तो शांती से बैठो, अपना आशिरवाद दो, शादी के बाद मुझ मिठा करके, खुशी-खुशी घर नहीं, तुम्हें छोड़कर अब में कहीं नहीं जाओगी, तुम्हारे साथ ही रहोंगी, साथ रहोगी नहीं, साथ रहती ठी, और अब वो भी एक भूली हुई कहानी हो चुकी है, इसके इलाहों को यह और मदद चाहिए तो बोलो, यहाँ शेहर के बड़े-बड़े लोग मौझूद है, तुम चाहो तो, तुम्हारे गुजारे का इंतजाम करवा सकता हूँ देखो जी, मुझे नादान समझ कर माफ कर दो, मैंने जो कुछ किया, उसका अंजाव यह भी हो सकता है मैंने आज ही जाना, मुझे अपना लो, मैं तुम्हारे बिना नहीं जी सकती, नहीं जी सकती अब जानने से क्या फाइदा, ना बोड़ा तोता राम राम सिख सकता है, ना अंदा आदमी सूर्य नमस्कार कर सकता है फिर भी अगर सिर्फ मैं ही वो आदमी होता, जिसे तुम्हारी वज़े से मुसीबते जिलनी पड़ी, तो मैं तुम्हें माफ कर देता अपने लिए ना सही, अपनी बेटी के लिए तुम्हें दोबारा अपना लेता, लेकिन जिसने तुम्हारी वज़े से अपना वर्तमान, अपना भविश्य सब कुछ खो दिया, यहां तक के मुल्जिम बनकर टटेरे में खड़ा होना पड़ा, वो तुम्हें कैसे माफ कर सक जार्दा, मैंने जो भी कुछ किया, जूटे शक और चलन की वज़े से किया, वक्त की ठोकरे खाकर मैं समझ चुकी हूँ, कि यह सब कुछ करके मैंने बहुत बड़ा पाप किया है, यह बात मैं सिर्फ तुमसे ही नहीं, इन सब लोगों के सामने अपनी बेटी की सौगत कहा कि तुम निर्दोश हो, पवित्र हो, इस में तुम्हारा कोई खसूर थे ही, मुझे माफ कर दो शार्दा, मेरा जीवन तुम्हारे हाथों में, यह शादी रोग दो शार्दा, यह शादी रोग तुमने दोने से कोई फैदा नहीं, तुमने अपनी भूल मानने में बहुत देर करती रुपा, सारी तैयारियां हो चुकी है, यह शादी नहीं रुखी जा सकती आगर क्यों, यह नहीं होगा, मैं यह शादी नहीं होने दूगी, अगर यह शादी होई, तो तुम्हारी डॉली मेरी अर्टी पर से गुजरेगी, मैं अपना पती किसी से बाग नहीं सकती, मेरा पती सिर्फ मेरा है, मेरा यही बात सुनने के लिए मेरे कान तरस रहे थे, तुम ही नहीं, इस धर्टी पर जनम लेने वाली हर औरती ही सुचती है, कि उसका पती सिर्फ उसी का हो, मैं भी एक औरत हूँ, तुम्हारे मन की बात मैं अच्छी तरह समझ सकती हूँ, तुमने मेरे साथ चुकिया सुकिया लेकिन अपने पती को भी कितना दुख पहुचाया, उनका अपमान किया, जूटी आरोप लगाकर उनका दिल दुखाया, इतने पर भी उनने उफ तक नहीं किया, अरे, तुम्हे तो अपनी सुखाग पर अभिमान होना चाहिए, तुम्हारे पती ने तुम्हारे अलवा और किसी लड़की के बारे में सपने में भी ने सोचा, रोपा, याद रखना, मैंने कभी नहीं चाहा कि तुम्हारा मंगर सुतर छीन कर, मैं अपने गले में डाल लो, पती तो सभी को मिल सकता है, लेकिन अच्छा इंसान, किसी किसी को मिलता है, सुनो, ये वेवा मेरा और प्र कि अगर बच्ची से ही सलामत मिल जाए, तो मैं क्रिशन तुलसी विवा रचाओंगी, और भगवानी मेरी सुनली, वो देखो मुझे माफ करतो, मुझे माफ करतो मामी रूपा, एक बात याद रखना, इस धर्ती पर औरत को रूप लेकर जनम लेना, बड़े सोभागी की बात है, पुन्न की बात है पत्ली के जीवन में कभे तूफान बनकर मत गुजरना, हमेशा ठंडी हवा का छोका बनकर रहना ठंडी हुआ प्रकुचर्श झाल